जय हिंद student, welcome back to your own channel sirtarunrupani, exclusive channel for ICSE board students. और आप हैं मेरे rising stars class ninth ICSE। आपने कहा और हमने बनाया। ये डेडिकेटेड वीडियो है सिर्फ और सिर्फ आपके कहने पर। और आज बारी है केमिस्ट्री के चैप्टर टू, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप बेसिक्स नहीं समझेंगे आपको एडवांस लेवल नहीं समझ में आएगा। और ये चैप्टर एकदम बेसिक्स है जिसमें बताया गया है कि chemical changes कैसे होते हैं और क्या टाइप के चेंजेस होते हैं और साथ में केमिकल रिएक्शंस। चलिए समझते हैं। तो सबसे पहला वर्ड आता है, सर ये chemical change क्या है? अरे भाई, तुमने एक पेपर बर्न किया, पेपर पूरा जल गया, क्या बचा? राख, ऐश। अब बताओ क्या ऐश से वापस पेपर बन सकता है? जवाब है नहीं। तो कैसा चेंज है ये? Chemical change. तो एक ऐसा चेंज जिसमें नो नो नो, एक ऐसा चेंज जिसमें न्यू सब्सटेंस इज फॉर्म्ड। वैसे मैं कहने जा रहा था no new substance is formed, पर वो तो फिजिकल चेंज हो जाता। चलो उसका भी एग्जांपल देते हैं। मान लेते हैं कि आपने एक बल्ब या एक लाइट को स्विच ऑन किया, बंद कर दिया, स्विच ऑफ कर दिया, तो ये जो चेंज हो रहा है वो कैसा चेंज है? ऑन ऑफ, ये कैसा चेंज है? अरे भाई फिजिकल चेंज है, क्योंकि नई चीज प्रोड्यूस नहीं हो रही है। आपने वैक्स को मेल्ट कर दिया, चलो आइस को पिघला दिया, वापस सॉलिडिफाई कर दो, फ्रिज में रख दो, तो वापस आइस बन जाएगी कि नहीं? तो this is what is physical change. But आज पूरी डिटेल में समझेंगे chemical change और रिएक्शंस के बारे में। तो केमिकल रिएक्शन, जब ये वर्ड आता है रिएक्शन, रिएक्ट करना मतलब मिक्स करना, किसी को किसी के साथ मिक्स करना ताकि एक नया कंपाउंड बन पाए, एक नया बॉन्ड बन पाए, बस इसी को कहते हैं रिएक्ट करना। जैसे आपको कोई लाइक they दे, आपको कोई कहे तुम बहुत अच्छे हो, तुम्हारा काम बहुत अच्छा है, तो आपका रिएक्शन क्या होगा? आप खुश हो जाएंगे। तो समझ गए? हालांकि ये रिएक्शन नहीं है, मेरा कहने का मतलब था जब हम केमिकल रिएक्शंस की बात करते हैं तो अगर एलिमेंट्स कंबाइन करते हैं तो वो कंबाइन करने पे नए बॉन्ड को बनाते हैं, पुराने जो उनके बॉन्ड होते हैं, स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो ब्रेक होते हैं और नए बॉन्ड फॉर्म होते हैं, और ऐसा करने को कहते हैं हम लोग केमिकल रिएक्शन। आइए समझते हैं। एक process of breaking of chemical bonds of the reacting substance and making new bonds. तो पुराने का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है और नया बॉन्ड बन रहा है, हम इसे कहते हैं क्या? Chemical reactions. अब केमिकल बॉन्ड क्या होता है सर? तो बॉन्ड केमिकल फोर्स होता है।
बॉन्ड वैसे किस किस टाइप का होता है तो मैं बता दूं, इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड होता है, कोवेलेंट बॉन्ड होता है और कोडेटिव बॉन्ड या को आयनिक बॉन्ड जिसे कहते हैं। हाँ, ये भी बॉन्ड होते हैं। मतलब कि जिससे मेटल और नॉन मेटल अगर एक दूसरे को होल्ड टाइटली कर लेते हैं, जैसे कि आपका घर का नमक, आपका घर एक घर का नमक जो है एक बहुत ही अच्छा क्या है, केमिकल बॉन्ड है। उसमें क्या है, सोडियम है और क्लोरीन है। सोडियम मेटल है और क्लोरीन नॉन मेटल है, दोनों क्या कर गए हैं, कंबाइन हो गए हैं और एक कंपाउंड बन गए हैं। बन गया है बॉन्ड। तो बॉन्ड वो फोर्स है जो होल्ड करता है, होल्ड करता है मॉलिक्यूल्स को टुगेदर। क्लियर? बात करते हैं क्या क्या कंडीशंस होती हैं एक chemical change के लिए। chemical change कराने के लिए अगर आप चाहते हैं कि chemical change हो तो क्या क्या कंडीशंस, अच्छा इसका मतलब है सारी कंडीशंस नहीं चाहिए, any one of the conditions is possible. जैसे कि पहला कंडीशन है मिक्सिंग करना, या कहें तो क्लोज कांटेक्ट मिलाना। अब चेंज भी करना चाहते हैं और चीजों को मिला भी नहीं रहे, कैसे होगा? तो भैया पहले मिलाओ, और खास करके जब सॉलिड सॉलिड को मिलाएं तो क्या कोई चेंज होगा? हाँ, जैसे एग्जांपल है कि कुछ chemical change टेक प्लेस करते हैं जब इनको सॉलिड स्टेट में ही मिक्स किया जाए। एग्जाम्पल के रूप में आयोडीन और फॉस्फोरस, बाप रे बड़े स्ट्रॉन्ग केमिकल हैं दोनों, दोनों एक्सप्लोसिवली रिएक्ट कर जाएंगे। इसीलिए गलती से आपको लैब में ये नहीं करना, बदमाशी नहीं करना, ठीक है। तो iodine and phosphorus reacts explosively even when they are brought in contacts, तो बहुत रिस्की है। दूसरा है कुछ केमिकल रिएक्शंस सॉलिड स्टेट में नहीं रिएक्ट करते हैं, जब वो लिक्विड या मॉल्टन स्टेट में होते हैं तो रिएक्ट करते हैं। एग्जाम्पल, हाँ एग्जाम्पल है जैसे सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट और ऑक्सैलिक एसिड दोनों जब लिक्विड स्टेट में होते हैं तो ही एक दूसरे से रिएक्ट करते हैं, एक नया कंपाउंड फॉर्म करते हैं, सॉलिड स्टेट में नहीं। अब कुछ और एग्जाम्पल है, जब हीट में भी कुछ सब्सटेंस रिएक्ट कर पाते हैं, इसका मतलब है अगर आप हीट नहीं करेंगे तो ये रिएक्शन शो नहीं करेगा। कुछ एग्जाम्पल जैसे कि कॉपर कार्बोनेट, कॉपर कार्बोनेट एक कंपाउंड है, इसको हीट करने पर कॉपर ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगा। कार्बन डाइऑक्साइड तो गैस है, वो, वो इवॉल्व होकर उड़ जाएगी, जो कि कॉपर ऑक्साइड एक सॉलिड है, वो रेसिड्यू के रूप में बचा रहेगा। तो हीट के बिना क्या ऐसा होगा? जवाब है नहीं, वो एज इट इज पड़ा रहेगा कॉपर ऑक्साइड। बात करते हैं लाइट की। कुछ केमिकल रिएक्शंस लाइट के प्रेजेंस में होते हैं। सोचिए सबसे अच्छा एग्जांपल होगा सनलाइट के प्रेजेंस में हो रहा है फोटोसिंथेसिस। आप तो जानते ही हैं ग्रीन प्लांट्स जिनमें होता है क्लोरोफिल, वो सनलाइट लेकर के वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से ग्लूकोज पैदा करते हैं। हम इसे कहते हैं फोटोसिंथेसिस, या इसका दूसरा नाम भी है फोटोलिसिस। तो ये कैसा रिएक्शन है? एक ऐसा रिएक्शन जो लाइट के प्रेजेंस में हो रहा है, है ना। और भी एग्जांपल दूं, जैसे एक सोल्यूशन है सिल्वर नाइट्रेट का। अगर सिल्वर नाइट्रेट को सनलाइट में भी, हाँ बाहर भी रख दिया जाए, डे लाइट में भी रख दिया जाए, तो भी ये डिसइंटीग्रेट हो जाता है, इतना तेज रिएक्टिव है। या एक और कंपाउंड है हाइड्रोजन परऑक्साइड, ये दोनों को लैब में भी रखा जाता है तो ब्राउन कलर की बॉटल में रखा जाता है ताकि लाइट भी इस पर ना पड़े, क्योंकि लाइट से भी क्या हो जाते हैं, ये रिएक्ट कर जाते हैं, डिसइंटीग्रेट कर जाते हैं, डिकम्पोज कर जाते हैं। अब आते हैं कुछ, कुछ ऐसे भी केमिकल्स होते हैं, रिएक्शंस होते हैं जिनके लिए करंट देना पड़ता है। हम कह रहे हैं करंट electricity देना पड़ता है। अब इमेजिन करिए हमें क्या करना है, हमें पानी को डिसइंटीग्रेट करना है, पानी को ब्रेक करना है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। क्या कह रहे हैं आप, हीट कर देंगे, करके देख लो हीट क्या होगा, डिसइंटीग्रेट नहीं करेगा, भाप बन के उड़ जाएगा। हाँ, वाटर लिक्विड से वेपर स्टेट में आ जाएगा। पर मुझे क्या चाहिए, वाटर में से हाइड्रोजन अलग, ऑक्सीजन अलग, पता है ना एच टू ओ, तो electricity दे दो। अब पानी में जब electricity देंगे तो इसे कहेंगे इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर। क्या होगा देखिए, जब वाटर को इलेक्ट्रिक करंट से पास करेंगे तो वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में डिकम्पोज हो जाएगा। मैंने कहा ना हर, अ, केमिकल रिएक्शंस की अपनी खुद एक कंडीशंस हैं। अब कुछ केमिकल्स प्रेशर में रिएक्ट करते हैं, मतलब they are put under high pressure, तभी वो रिएक्ट करेंगे, वरना नहीं करेंगे। जैसे कि हेबर्स प्रोसेस। हेबर्स प्रोसेस एक प्रोसेस है जिसमें अमोनिया फॉर्म होती है। इसके लिए नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को कंबाइन करना होता है वन इज टू थ्री के रेशियो में। मतलब नाइट्रोजन नाम की गैस, हाइड्रोजन नाम की गैस अमोनिया तब बनाएगी जब उसमें 200 एटमॉस्फेयर या उससे अधिक का प्रेशर लगाया जाए। उससे कम प्रेशर लगाएंगे तो वो फॉर्म नहीं करेगी। समझ गए? तो ये अंडर प्रेशर ही फॉर्म करेगी। अच्छा, एग्जांपल देता हूं। आपके घर में, अ, एलपीजी सिलेंडर है, एलपीजी सिलेंडर है ना घर में, जिससे घर में मम्मी खाना पका रही है, तो वो सिलेंडर में गैस भरी हुई है, पर कैसे भरी गई है? अंडर प्रेशर। उसमें गैस भरी गई है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस भरी गई है, बट अंडर प्रेशर भरी गई है। तो जैसे ही मम्मी ऊपर से नॉब खोलती है गैस के स्टोव का, प्रेशर रिलीज हो जाता है, गैस बाहर आ जाती है और माचिस लगाते ही, क्योंकि वो इनफ्लेमेबल होती है, जलने लगती है। प्रेशर रिलीज हो रहा है अंदर से नॉब खोलते ही। समझ में आया? तो ये है प्रेशर। कुछ रिएक्शंस कैटलिस्ट के प्रेजेंस में होते हैं, कुछ रिएक्शंस। अब ये कैटलिस्ट क्या बला है? तो कैटलिस्ट एक तरह के केमिकल्स होते हैं। ये केमिकल्स या तो एसिलरेट कर सकते हैं रिएक्शंस को, एसिलरेट मतलब होता है तेज कर देना, फास्ट कर देना, या उल्टा भी कर सकते हैं, डिसेलरेट भी कर सकते हैं, रिएक्शन को स्लो डाउन भी कर सकते हैं। एक तरह के कह सकते हैं एलिमेंट्स हैं जो रिएक्शन के रेट को चेंज करते हैं, पर क्या खुद इस्तेमाल होते हैं? जवाब है नहीं।
नहीं नहीं, catalyst are itself not used up. अगर हमने 10 ग्राम कैटलिस्ट पुट किया रिएक्शन में, रिएक्शन हो जाने के बाद वापस 10 ग्राम ही कैटलिस्ट बाहर निकल आएगा। तो इसका मतलब है वो सिर्फ सिर्फ क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं रेट ऑफ रिएक्शन को। अब कुछ एग्जांपल से करूं, जैसे कि साउंड एनर्जी भी कई बार कैटलिस्ट का काम कर जाती है, खास करके एसिटिलीन में। एसिटिलीन को C2H2 को अगर साउंड एनर्जी दे दी जाए तो वो हाइड्रोजन और कार्बन में ब्रेक हो सकता है। क्या और भी एग्जांपल है? हाँ, और भी एग्जांपल है। जैसे आपकी और मेरी बॉडी में एक कैटलिस्ट है, नाम है एंजाइम। हमने रोटी खाई, हमने चावल खाया, तो ये चावल रोटी हमारे माउथ में जाते ही एक एंजाइम, एक बायो कैटलिस्ट हमारे शरीर में है, एक नहीं वैसे तो है अनेक, पर मैंने कहा माउथ की बात कर रहा हूं, वहां पे है पिटाइलिन, इसको स्लेवरी एमिलेज के नाम से भी जाना जाता है। ये क्या करता है, हमारे खाने में जो स्टार्च मौजूद है, जो रोटी और चावल हम खा रहे हैं, आलू खा रहे हैं, इसमें स्टार्च, उसको ब्रेक डाउन करना शुरू कर देता है। तो कैटलिस्ट क्या करता है, रिएक्शन फास्ट करता है। आपके शरीर में जो डाइजेशन हो रहा है, खाना पच रहा है, वो भी एक तरह का केमिकल रिएक्शन है। अब इमेजिन करिए आपके शरीर में कैटलिस्ट ना होता, एंजाइम ना होते, तो जो खाना 2 या 3 घंटे में डाइजेस्ट हो जाता है, उसे डाइजेस्ट होने में कई महीने लग जाते। समझ रहे हैं ना? इमेजिन करिए कितने कमाल का है ये कैटलिस्ट। अब पॉजिटिव कैटलिस्ट क्या करेगा, रिएक्शन को एक्सिलरेट करेगा, रिएक्शन को तेज करेगा, इसका मतलब रिएक्शन फास्ट कर देगा। एग्जाम्पल के रूप में हाइड्रोजन पेरोक्साइड। हाइड्रोजन पेरोक्साइड क्या करती है, जल्दी डिसइंटीग्रेट हो जाती है, जल्दी ब्रेकडाउन हो जाती है मैंगनीज ऑक्साइड के प्रेजेंस में। तो मैंगनीज ऑक्साइड कौन है, एक पॉजिटिव कैटलिस्ट, या मैंने हमारी बॉडी के एंजाइम का एग्जांपल भी दिया। दूसरा होता है नेगेटिव कैटलिस्ट। ये क्या करते हैं, ये कैटलिस्ट रिएक्शन को स्लो डाउन कर देते हैं, जैसे कि फॉस्फोरिक एसिड। अगर फॉस्फोरिक एसिड ऐड कर दिया जाएगा हाइड्रोजन पेरोक्साइड में तो उसका डिसइंटीग्रेशन उल्टा स्लो हो जाएगा, अब वो धीरे धीरे ब्रेक डाउन करेगा, इसीलिए वो नेगेटिव कैटलिस्ट है। क्लियर है? ये तो हो गया कब कब कंडीशन होगी केमिकल रिएक्शन की। अब केमिकल रिएक्शंस होते क्या हैं, इनके फीचर्स क्या हैं, क्या है इनका कैरेक्टरिस्टिक्स, आइए समझते हैं। तो अगर केमिकल रिएक्शन हो रहा है तो हो सकता है गैस इवॉल्व हो, याद रखिएगा ये सब में नहीं होगा, पर कुछ ना कुछ फीचर्स होंगे। जैसे कि कुछ केमिकल रिएक्शंस में जब गैसेस इवॉल्व होती हैं, उसका एक एग्जांपल है zinc reacts with hydrogen hydrogen sulphide, जिसे कहते हैं सल्फ्यूरिक एसिड। तो जिंक क्या करती है, इसमें से हाइड्रोजन को इवॉल्व कर देती है, जिंक हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करती है। देखिए हाइड्रोजन के ऊपर देखिए क्या लगा है, ये एरो ऊपर की तरफ लगा है, ये इंडिकेट कर रहा है कि हाइड्रोजन गैस पैदा हो रही है। तो क्या हुआ, evolution ऑफ गैस। कभी-कभी जब गैस इवॉल्व होती है और बबलिंग के थ्रू, अर्थात विजिंग साउंड पैदा करता है, क्योंकि वो बबल लिक्विड के रिएक्शंस के थ्रू निकल रहा होता है, हम इसे एफरवेसेंस भी कहते हैं। मतलब production of gas through a gas bubbles in a liquid.
और कभी-कभी केमिकल रिएक्शंस में कलर भी चेंज होता है, मतलब सब में नहीं होगा, मतलब कि colour of the reactants and colour of the product will be different. जैसे एग्जांपल ग्रुप में यहां पर देखिए आयरन रिएक्ट कर रहा है कॉपर सल्फेट के साथ। कॉपर सल्फेट एक ब्लू रंग का सोल्यूशन होता है, पर जब आयरन के साथ रिएक्ट कराते हैं तो उसका कलर चेंज हो जाता है, लाइट ग्रीन हो जाता है। क्यों लाइट ग्रीन क्यों हो जाता है? क्योंकि इसमें से कॉपर डिस्प्लेस हो गया है और कॉपर डिस्प्लेस होकर के बन गया है सिर्फ कॉपर। देखिए कॉपर बाहर हो गया है और जबकि आयरन इसकी प्लेस ले लेगा और बन जाएगा आयरन सल्फेट। तो आयरन सल्फेट डर्टी ग्रीन या लाइट ग्रीन कलर का होता है, जबकि कॉपर सल्फेट ब्लू रंग का होता है। So blue changes to green, हो गया कलर का चेंज। चलिए कुछ और एग्जांपल देते हैं कि केमिकल रिएक्शंस में और क्या हो सकता है। कई बार केमिकल रिएक्शंस करने के दौरान कुछ इनसॉल्युबल सॉलिड पार्टिकल्स नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं, मतलब ये और भी लिक्विड ऐड करने पे डिसॉल्व नहीं होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं प्रेसिपिटेट। मतलब जो डिसॉल्व ना हो सॉलिड पार्टिकल जो नीचे जाके बैठ जाए, इन्हें हम कहते हैं प्रेसिपिटेट। एक तरह के इनसॉल्युबल सॉलिड सब्सटेंस होते हैं। एग्जाम्पल का रिएक्शन देखें एक तो, देखिए सिल्वर नाइट्रेट है। वैसे एक सिल्वर नाइट्रेट एक क्विक बहुत तेज रिएक्टिव सब्सटेंस है, इसको घर के नमक से रिएक्ट करा रहे हैं। घर का नमक सोडियम क्लोराइड क्या फॉर्म कर रहा है? एक प्रेसिपिटेट व्हाइट कलर का, नाम है सिल्वर क्लोराइड। सिल्वर क्लोराइड नाम का एक व्हाइट प्रेसिपिटेट पैदा हो रहा है। आप और एक्सेस ऑफ सोडियम क्लोराइड भी ऐड कर दीजिए, पर यह प्रेसिपिटेट बना रहेगा। तो कुछ केमिकल रिएक्शंस में प्रेसिपिटेशन फॉर्म होता है, प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है। और क्या होता है कुछ केमिकल रिएक्शंस में? कुछ केमिकल रिएक्शंस में चेंज इन स्टेट होता है, मतलब हो सकता है वो सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में चेंज हो जाए या लिक्विड स्टेट से गैसियस स्टेट में चेंज हो जाए। सबसे अच्छा एग्जांपल है आपका खुद का वाटर। पर वाटर में आप हीट करेंगे तो वो स्टीम बन जाएगा, तो लिक्विड से वेपर बन गया। और यहां उल्टा कर दीजिए, वाटर को आप फ्रिज में रख दीजिए, फ्रीजर में रख दीजिए, सॉलिड हो जाएगा। पर याद रखिएगा ये chemical change नहीं है, फिजिकल चेंज है। और हम बात कर रहे हैं चेंज इन स्टेट, पर वो भी केमिकल रिएक्शन में। तो कुछ रिएक्शंस में स्टेट चेंज होता है। जैसे मैं एग्जांपल दे रहा था आपको कि अमोनिया ये एक गैस है, हाइड्रोजन क्लोराइड ये भी एक गैस है, ये दोनों गैसेस कंबाइन कर जाती हैं और कंबाइन करके एक सॉलिड फॉर्म करती हैं, नाम है अमोनियम क्लोराइड। तो ये एक बहुत अच्छा एग्जांपल हो जाएगा सॉलिड के फॉर्मेशन का बाय गैसेस। तो टू गैसेस, देखा स्टेट चेंज है, reacts to form one solid, ये भी हो सकता है। तो क्या साबित करना चाहते हैं? केमिकल रिएक्शंस कई सारे तरीके से हो सकता है। आइए टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस को एक बार समझते हैं। सबसे पहला है डायरेक्ट कॉम्बिनेशन रिएक्शन, इसे हम लोग सिंथेसिस भी कहते हैं, या आम भाषा में बोले कंबाइन करना। ये कैसा केमिकल रिएक्शन है? इसमें दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक सब्सटेंस कंबाइन कर जाते हैं और क्या बन जाते हैं? एक सिंगल सिंथेसिस। कंबाइन, नाम देखो, इसमें कंबाइन कर जाते हैं और एक सिंगल प्रोडक्ट बन जाते हैं। एक एग्जांपल का रिएक्शन पढ़ते हैं, जैसे आयरन और सल्फर। जब इनको क्या करेंगे, स्ट्रांगली हीट करेंगे तो आयरन और सल्फर कंबाइन होकर के एक कंपाउंड बनेंगे। अच्छा ध्यान दीजिएगा, रिएक्शन में जो एरो से पहले ये लिखे होते हैं, इन्हें हम कहते हैं रिएक्टेंट्स। तो रिएक्टेंट्स दो या दो से अधिक हैं, पर एरो के बाद देखिए ये गिव्स होता है, एरो गिव्स क्या हो रहा है, ये प्रोडक्ट। तो प्रोडक्ट कितना है, एक। तो इसीलिए इसका नाम रखा गया है कॉम्बिनेशन या सिंथेसिस। आइए अब इसका उल्टा करते हैं। इसमें उल्टा क्या होने वाला है, इसमें Decomposition होने वाला है। एक कंपाउंड होगा पर ये एक से अधिक सब्सटेंसेस में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि रिएक्टेंट एक है, देख लीजिए, और ये जो प्रोडक्ट है वो एक से अधिक है। तो a single compound breaks into two और मोर सिंपल सब्सटेंस। एग्जांपल ग्रुप में मर्करिक ऑक्साइड, आपने मर्करिक ऑक्साइड को स्ट्रांगली हीट कर दिया तो मर्करिक ऑक्साइड मर्करी और ऑक्सीजन में स्प्लिट हो जाएगी। क्लियर है? कुछ और एग्जांपल देखें, जैसे कि पानी का एसिड में पास होना। तो आप पानी को एसिड में पास करते हैं, एसिड देते हैं, क्या होगा? एक प्योर वाटर, ध्यान से सुनिएगा, एक प्योर वाटर करंट पास नहीं करता है। आप थोड़ा सा उसमें एसिड मिला देते हैं तो वो क्या करने लगता है, पैसेज ऑफ इलेक्ट्रिक करंट करने लगता है। अब इसमें electricity पास करिए, क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रोलिसिस हो जाएगा, पानी ब्रेक डाउन हो जाएगा और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में सेपरेट हो जाएगा। थर्मल Decomposition मतलब जिस Decomposition के लिए हमें हीट लगे, मतलब हमें इसको एलिमेंट को क्या करना है, ब्रेक डाउन करना है। क्या कीवर्ड है? स्प्लिट या ब्रेक डाउन करना। एक कंपाउंड को ब्रेक डाउन करना चाहते हैं और किसकी मदद से? हीट की मदद से। अगर हीट की मदद से करेंगे तो इसका नाम हो जाएगा थर्मल Decomposition. जैसे कि पोटेशियम क्लोरेट, पोटेशियम क्लोरेट को हीट देने पे बन जा रहा है पोटेशियम क्लोराइड और ऑक्सीजन। ये है थर्मल Decomposition. क्लियर है? अब Decomposition सिंपल Decomposition भी हो सकता है, जिसमें एक कंपाउंड दो पार्ट्स में या दो एलिमेंट्स में ब्रेक हो सकते हैं, या एक कंपाउंड एक एलिमेंट और कंपाउंड में ब्रेक हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। कुछ एग्जाम्पल है, ये एक बड़ा चार्ट है आपके लिए, आपको सिर्फ समझना है इसमें कि अगर मेटल हाइड्रोक्साइड्स हैं वो भी थर्मल डिकम्पोजिशंस करते हैं, पर स्पेशली ध्यान दीजिएगा जो टॉप के मेटल्स हैं, ये जो एक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल है, क्या चीज? रिएक्टिविटी सीरीज या एक्टिविटी ऑफ मेटल है, इसमें टॉप में जो मेटल्स हैं जैसे सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, ये हाईली रिएक्टिव है। और जो सबसे नीचे रिएक्टिव एलिमेंट्स हैं जैसे इसमें मरकरी लिखा हुआ है, सिल्वर लिखा हुआ है, ये लीस्ट रिएक्टिव है। समझ गए? तो इनका रिएक्शन स्टेट है, आपको सिर्फ समझना है, इसको रटने की जरूरत नहीं है। Please do not mug this table up.
आइए समझते हैं। रिवर्सिबल रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन जिसमें chemical change को रिवर्स किया जाए। इसको सिंबॉलिकली ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए दो एरो लगा हुआ, देखिए एक एरो ऐसा और एक एरो कुछ ऐसा लगा है। क्या शो करना चाहते हैं? रिवर्सिबल रिएक्शन। एक ऐसा रिएक्शन जिसमें कंडीशन को रिवर्स कर दिया जाए, कंडीशन को रिवर्स कर दिया जाए तो वो क्या करेगा? रिएक्टेंट्स जो प्रोडक्ट बना रहा था अब वो प्रोडक्ट क्या करेगा? रिएक्टेंट्स वापस फॉर्म कर देगा। क्लियर है? इसे कहते हैं रिवर्सिबल रिएक्शन। एक टर्म आता है थर्मल डिसएसोसिएशन। थर्मल वर्ड जैसे ही आए आपको कीवर्ड याद होना चाहिए, क्या? हीट, याद रखिए। और डिसएसोसिएशन मतलब ब्रेकडाउन। तो देखिए इसमें अमोनियम क्लोराइड को हीट देने से वो अमोनिया और hydrochloric yes HCl gas produce कर रहा है। तो इसको ठंडा करने पे क्या होगा? ठंडा करने पे इन दोनों को कंबाइन कर दिया जाएगा और ये वापस क्या बन जाएगा? अमोनियम क्लोराइड बन जाएगा। तो ये एक तरह का डिसएसोसिएशन रिएक्शन है। हीट करेंगे तो ब्रेकडाउन हो जाएगा, कोल्ड करेंगे तो वापस कंबाइन हो जाएगा और सॉलिड बन जाएगा। क्लियर है? आइए अब करते हैं Displacement रिएक्शन। सर ये डिस्प्लेस का मतलब क्या होता है? एक को उसकी प्लेस से उठाना और दूसरे उसकी प्लेस में बैठ जाए। नहीं समझ में आया? चलो तुम बस में जा रहे थे, ध्यान से सुनना, तुम बस में जा रहे थे तो तुम्हारे बगल में तुम्हारी क्लास टीचर आगे आगे खड़ी हो गई। तुमने कहा मैम, और तुम खड़े हो गए। अब तुम खड़े हो गए, मैम को बैठा दिया, मैम आप बैठ जाइए, तो तुम्हारा हो गया Displacement. समझ में आया? तो जब एक एलिमेंट अपनी प्लेस छोड़ दे, उसके बदले कोई दूसरा रिएक्टिव एलिमेंट आके जगह ले ले, उसे कहते हैं Displacement रिएक्शन। अब तो पक्का नहीं भूलोगे, ये बस वाले एग्जांपल से तो नहीं भूलोगे, है कि नहीं है? तो एक कीवर्ड है इसमें याद रखना है कि हमेशा एक्टिव एलिमेंट ही लेस एक्टिव को डिस्प्लेस करता है, कभी भी लेस एक्टिव एक्टिव को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा। जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि तुम बस में बैठे हो और तुम्हारी क्लास टीचर आकर के खड़ी हो गई है, बस में चढ़ी है और खड़ी हो, देख रही कोई सीट खाली नहीं, तो तुम खड़े हो जाते हो, बोलते मैम आप बैठ जाइए। तो तुमने क्या किया? डिस, तुम डिस्प्लेस हो गए, तुमने तो रिस्पेक्ट की है ना, तुम लेस एक्टिव थे और टीचर क्या थी? More active. आप समझ में आया? तो इसको कैसे पहचानेंगे कि लेस एक्टिव कौन है, मोर एक्टिव कौन है? तो इसके लिए आपको ये एक्टिविटी सीरीज याद होनी चाहिए। It is very very important for you all. आगे भी बहुत बार काम आने वाली है। क्या ध्यान देना है कि जो ऊपर के एलिमेंट्स हैं ये वेरी एक्टिव होते हैं, मोस्ट एक्टिव होते हैं, और जो जितने भी नीचे जाएँगे, जितने नीचे की तरफ आते जाएँगे, the down you go the less reactive they are. जैसे एग्जांपल के रूप में समझाता हूं कि एक एलिमेंट है जिसमें आयरन है, ठीक है, मान लेते हैं आयरन सल्फेट, क्या iron sulphate F E S O four, ठीक है, फेरस सल्फेट ये एलिमेंट है, इसको रिएक्ट करा रहे हैं फेरस को, देखिए आयरन है यहां पर, इसको रिएक्ट करा रहे हैं कैल्शियम से। जानते हैं क्या होगा? कैल्शियम क्योंकि आयरन के बहुत ऊपर है, देख लीजिए आयरन के बहुत ऊपर है, क्या करेगा? कैल्शियम आयरन को डिस्प्लेस कर देगा। जानते हैं क्या होगा? देखिए कंपाउंड क्या बनेगा, बनेगा कैल्शियम सल्फेट और आयरन डिस्प्लेस हो जाएगा। अब समझ में आया, जो ऊपर है वो मोर एक्टिव है, नीचे वाले से मोर एक्टिव है। क्लियर? तो more active element less active को सरका देगा, समझ गए? इसे क्या कहते हैं Displacement reaction. Clear? Double displacement, बाप रे, एक नहीं दो दो लोग एक दूसरे को सरकाएंगे। जरा समझते हैं डबल Displacement क्या है। एक ऐसा रिएक्शन जिसमें एक्सचेंज प्लेस टेक प्लेस करती है, टू न्यू कंपाउंड्स फॉर्म होते हैं। ध्यान से देखिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, यहां देखिए HCl। अब इसमें से सोडियम जो है वो हाइड्रोजन के साथ कंबाइन हो जाता है, और सॉरी सोडियम जो है वो क्लोरीन के साथ कंबाइन हो जाता है, बन जाता है सोडियम क्लोराइड, जबकि OH, OH H के साथ कंबाइन हो जाता है और बन जाता है H2O। तो डबल Displacement, दोनों कंपाउंड ने एक एक एलिमेंट को क्या कर दिया, डिस्प्लेस किया। सोडियम ने H को डिस्प्लेस कर दिया, हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर दिया, और यहां पर H ने OH ने H को डिस्प्लेस कर दिया। इसीलिए double displacement, there is mutual exchange of two radicals and that is why it is called as a double displacement. आता है Double decomposition. Displacement तो समझ में आ रहा है, सरका देना, अब यह है डबल decomposition. तो एक ऐसा chemical change in which two compounds जब सोल्यूशन में होते हैं वो दो नए कंपाउंड्स बनाते हैं म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ रेडिकल्स से। अब इसके अंदर क्या क्या टाइप्स आता है? डबल decomposition में पहला टाइप आता है प्रेसिपिटेशन। जैसे कि आप देखिए सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड बन जाएगा और बेरियम सल्फेट बन जाएगा। ये जो बेरियम सल्फेट है ये एक तरह का व्हाइट प्रेसिपिटेट है जो कि इनसॉल्युबल सॉलिड है, तो इसीलिए इसका नाम है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, क्योंकि इसमें एक सॉलिड इनसॉल्युबल कंपाउंड प्रोड्यूस हो रहा है, जो कि मेरे एग्जांपल में है बेरियम सल्फेट। और भी एक रिएक्शन है डबल decomposition का, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। बहुत कॉमन रिएक्शन है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, आपको इसको बहुत अच्छे से समझना चाहिए।
जब भी एसिड और बेस रिएक्ट करेंगे तो they will form salt and water only, and this reaction is called as neutralisation reaction. फिर से स्क्रीन पे देखिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि बेस है और HCl जो कि एसिड है, कंबाइन कर रहे हैं, फॉर्म कर रहे हैं सॉल्ट एंड वाटर। एक एग्जांपल देता हूं कि मधुमक्खी ने आपको डंक मार दिया है। अब मधुमक्खी ने डंक मार दिया है, उसके डंक में होता है फॉर्मिक एसिड, इसीलिए बहुत जलन होती है, बहुत जलता है जब कभी मधुमक्खी आपको डंक मार दे। काटी है कभी मधुमक्खी आपको? बहुत बहुत जलन होती है। तो क्या आसान तरीका है, चूना ले लो, नहीं सुना था ये वाली बात ना, चूना ले लो और वहां लगा दो आसपास। हाँ, जो पान में चूना लगता है ना, और वो अवेलेबल नहीं है तो किसी मेटल पीस से वहां पर रबड़ कर दो। तो क्या हो रहा है, एक बेस की मदद से हम एसिड को क्या कर दे रहे हैं, यस, न्यूट्रलाइज कर दे रहे हैं। या कभी-कभी आपने खा, खाना टाइम पे नहीं खाया है, हो सकता है आज आपने टाइम पे लंच नहीं किया, रात भर या दिन भर खाना नहीं खाया है, तो अजीब सी पेट में गुड़गुड़ सी होती है, गुड़ खट्टे डकार आने लगते हैं। तो ये क्या है, गैसियस हो रहे हैं, आपका पेट गैस फॉर्म कर रहा है, क्योंकि आपके स्टमक में जो HCl form था वो आपके ही स्टमक की लेयर को क्या कर रहा है, क्रश कर रहा है। हाँ, तो उस समय गैस फॉर्म हो रही है और इसको दूर करना है, बड़ा आसान तरीका है। क्या ले लो, इनो ले लो, जिसको हम कहते हैं, एग्जाम्पल है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। इनो तो कंपनी का नाम है, पर उस इनो में है क्या भाई? इनो जो पी रहे हैं लोग क्या पी रहे हैं, एक्चुअली वो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, एक तरह का बेस है। तो एसिड आपके पेट में फॉर्म हुआ, आपने इनो पिया, बेस मिला और थोड़ी देर बाद वो दोनों बन जाएंगे सॉल्ट एंड वाटर, आपको रिलीफ मिल जाएगा। समझ में आया कुछ एग्जाम्पल? आइए एक टॉपिक और है, हाइड्रोलिसिस। कई बार सॉल्ट एंड वाटर, ध्यान से सुनिएगा, सॉल्ट एंड वाटर रिएक्ट करते हैं और एसिडिक और बेसिक सोल्यूशन बन करते हैं। क्या चीज? सॉल्ट एंड वाटर। जैसे कि एग्जांपल है कि अगर सॉल्ट बनाई जाए जिसमें एक स्ट्रॉन्ग बेस लिया जाए, क्या लिया जाए, एक स्ट्रॉन्ग बेस, तो बेस स्ट्रॉन्ग ले लिया पर वीक एसिड ले लिया, एसिड को वीक ले लिया, तो अब जो सोल्यूशन बनेगा, ध्यान दीजिएगा, अब जो सोल्यूशन बनेगा क्योंकि बेस स्ट्रॉन्ग है तो यहां पर बेसिक सोल्यूशन फॉर्म होगा। इसका उल्टा भी समझ लो, इसका उल्टा क्या होगा कि आपने स्ट्रॉन्ग एसिड लिया होगा और वीक बेस लिया होगा, क्या बनेगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग एसिड लिया है तो एसिडिक सोल्यूशन फॉर्म होगा। इसे कहते हैं हाइड्रोलिसिस। अब क्वेश्चन आता है, सर जब केमिकल चेंजेस से टेक प्लेस करते हैं तो कुछ तो एनर्जी में भी चेंज टेक प्लेस करता होगा, तो केमिकल एनर्जी, तो जो एनर्जी एक स्टोर्ड एनर्जी के रूप में हर एलिमेंट में है, सोचिए घर का नमक है, खाते हैं तो नमकीन लगता है, चीनी खाते हैं तो मीठा लगता है, तो उसके अंदर क्या है, उसके अंदर एक स्टोर्ड एनर्जी, हम उसे कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो ये एनर्जी रिलीज होती है जब हम केमिकल रिएक्शन करते हैं, तो ये एनर्जी रिलीज होती है। आइए देखें क्या-क्या टाइप ऑफ एनर्जी है। मैंने कहा था जब गैस बबल्स के रूप में रिलीज होगी, गुड़प गुड़प गुड़प, कभी आपने पानी में इनो डाला है?
कभी एक पैकेट इनो खोलकर एक ग्लास ऑफ वाटर में डालिए, देखिए खूब सारा बबल गुड़ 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 निकलेगा। करके देखना, चेक करके देखना। तो ये ये क्या है? अरे यही तो है एफरवेसेंस, ठीक है ना। बबल्स फॉर्म हो रहे हैं, गैस बबल्स फॉर्म हो रहे हैं। अब आता है Exothermic. अगेन जब भी बताऊंगा एक्सो होगा तो एक ऐसा रिएक्शन जो हीट रिलीज करता है, मतलब इस समय हीट देना नहीं है कंपाउंड को, एलिमेंट्स को, बल्कि उल्टा वो खुद हीट रिलीज करेगा। इमेजिन करिए एक पेपर है, आपने सिर्फ एक बार जलाना है, उसके बाद वो खुद हीट देगा। चलो कोल है, एक बार कोल में आग लग गई, कोयले में आग लग गई तो क्या करेगा, वो खुद हीट देगा। तो ये कैसा रिएक्शन है? इसका मतलब फ्यूल्स क्या करते हैं, कोल, पेट्रोलियम क्या करते हैं, Exothermic रिएक्शन है। जैसे ये रहा, ये कोल है, ऑक्सीजन से कंबाइन होकर देखिए क्या बन जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड, और खूब सारी हीट रिलीज कर रहा है। इसका ठीक उल्टा होता है एंडोथर्मिक रिएक्शन। खाना कैसे बनता है? हीट देने से बनता है। मम्मी रोटी को पकाती है, हीट देती है, तब बनता है। चावल, हाँ, एंडोथर्मिक, स्टीम राइस जो हम खा रहे हैं वो एंडोथर्मिक रिएक्शन है। इसमें एक एग्जांपल है कि कार्बन को सल्फर से अगर हम रिएक्ट कराएं अंडर हाई टेम्परेचर तो कार्बन और सल्फर कंबाइन हो जाएंगे और एक कंपाउंड बनेगा कार्बन सल्फाइड। तो कार्बन डिसल्फाइड बनाना है तो इन दोनों को स्ट्रांगली हीट करना पड़ेगा, बिना हीट दिए, मतलब this reaction will proceed only in the presence of heat, इसीलिए इसका नाम है एंडोथर्मिक। ये हीट लेगा, रिलीज नहीं करेगा, टेक करेगा। एक रिएक्शन है फोटो, ओहो नाम से पता चल रहा है फोटो, नहीं नहीं फोटो नहीं खींचना है, लाइट का दूसरा नाम फोटो है। तो एक ऐसा रिएक्शन जो एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट एनर्जी से होता है, अगेन फोटोसिंथेसिस का बात किया था। या होता है इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन, ये वो रिएक्शन है जो इलेक्ट्रिक एनर्जी की मदद से ही कंटिन्यू कर सकता है। Reaction which take place by absorption of electric current. जैसे इसमें दिया हुआ है पोटेशियम क्लोराइड को इलेक्ट्रिक करंट से पास करेंगे तो पोटेशियम और क्लोरीन आयंस प्रोड्यूस करेगा। और मैंने तो पानी वाला एग्जांपल दिया था कि एसिडिफाइड वाटर है, आप उसमें electricity डालिए, वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा। पूरा चैप्टर बुलेट की स्पीड से मैंने आपके साथ खत्म कर दिया है। और मैं जानता हूं मेरे राइजिंग स्टार्स जो अंत तक बैठे हैं वो मेरे सच्चे राइजिंग स्टार्स हैं। मेरा एक ही कोशिश है कि आपको best of the best content मिल सके, ये सारे नोट्स मिल सके। हाँ, हम अपने ऐप में और हमारे जो TELEGRAM CHANNEL है उस पर आपको ये नोट्स भेज दे रहे हैं और आपसे बस चाहते हैं कि आपका प्यार भरा लाइक और कमेंट और मैसेजेस मुझे मिलते रहें। मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि आप और मैं मिलकर के जबरदस्त टीम बनाएंगे। मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में। Bye, God bless you, take care.